नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं Live Cities. देखिए, हम बात करेंगे जदयू की। JDU आप जानते हैं बिहार की सत्ताधारी पार्टी और सर्वे सर्वा नीतीश कुमार। समय चुनाव का है, सीटों का बंटवारा हो रहा है, टिकटें निर्धारित की जा रही हैं, लेकिन आरसीपी सिंह कहाँ हैं? राज्यसभा के सांसद आरसीपी सिंह, वे बस सांसद नहीं हैं, उन्हें JDU में नंबर दो माना जाता रहा है। पहले क्या हुआ क्या नहीं हुआ, हम उन कहानियों में नहीं जाना चाहते हैं। कोरोना काल में वो क्यों गांव चले गए थे, फिर कैसे पटना आए, आगे क्या बात हुई, लेकिन शुरुआत करी आरसीपी सिंह ने और अब फिर से जब बिल्कुल हाई टाइम है, वे गायब हो गए हैं। उनके समर्थक निराश हैं, हताश हैं, परेशान हैं, जानने को बेताब हैं कि हमारे साहब कहाँ हैं, कब दर्शन देंगे, कब हमारी बातचीत होगी। तो देखिए, आरसीपी सिंह को कोरोना हुआ ये तो आपको पता ही है। वे कोविड पॉजिटिव हुए, फिर एम्स में भर्ती हुए, उनके परिवार में भी कई सदस्यों को हो गया था, लेकिन वे कोरोना को हराकर बाहर आए। लोगों को उम्मीद थी कि होम आइसोलेशन के बाद जो वो बाहर आएंगे, अब तक बाहर आए नहीं हैं। जन सुलभ दर्शन के लिए, जिसको कहते हैं कि वे अपने समर्थकों से, अपने कार्यकर्ताओं से जैसे मिलते थे। आरसीपी सिंह JDU के संगठन की धुरी माने जाते रहे। हम ये नहीं कह रहे हैं कि कोई खटपट है, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि वो सीन से गायब है और सीन से उनका गायब हो जाना उनके समर्थकों को निराश, हताश, परेशान कर रहा है, जिन्हें पिछले कई बरसों से इस बात की उम्मीद लगी थी कि हमारा टिकट तो 2020 के विधानसभा चुनाव में कंफर्म है ही, वे अब निराश होने लगे हैं। आरसीपी सिंह पटना में जब होम आइसोलेशन के बाद बाहर आए तब भी उन्होंने किसी को दर्शन नहीं दिया। अब खबर आ रही है कि Delhi चले गए हैं। और इधर आप बदली हुई परिस्थितियों में देखेंगे कि सब कुछ ललन सिंह कर रहे हैं। कौन कहां से टूटेगा, टिकटों के बंटवारे की क्या सूरत बनेगी, आज ही देखिए ना, सब कुछ पटना में हो रहा है। ऐसा नहीं कि अभी कुछ Delhi में हो रहा है। जेपी नड्डा, बीजेपी के नेशनल प्रेसिडेंट, पटना आए हुए थे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ उनकी मुलाकात होती है। सिर्फ ललन सिंह होते हैं नीतीश कुमार के साथ, नंबर टू माने जाने वाले आरसीपी सिंह नहीं होते हैं। आरसीपी सिंह के बारे में खबर है कि वो Delhi चले गए हैं।
उनका Delhi चले जाना इस वक्त में लोगों को और भी परेशान करता है। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, वे किसी मिशन पर गए हैं। कुछ लोग कहते हैं कि राज्यसभा के उपसभापति का चुनाव है, इसके लिए गए हैं। हरिवंश बनाम मनोज कुमार झा की फाइट है। लेकिन इतने भर से उनके समर्थक खुश होने वाले नहीं हैं, क्योंकि उन्हें स्वयं को टिकट से वंचित होते दिखाई पड़ रहा है। और वैसे खास लोग जो पिछले चार वर्षों से यह मानते रहे कि नहीं, मेरा टिकट तो कंफर्म ही है, कोई दिक्कत ही नहीं है, मेरे ऊपर तो आरसीपी सिंह का वरदहस्त है। लेकिन देखिए निराशा, मैं कई लोगों से बात कर रहा हूं और निराशा साफ साफ झलक रही है। यदि हम कुछ एक विधानसभा क्षेत्रों की ही बात कर लें, पालीगंज, पालीगंज में श्वेता विश्वास यह मानकर चल रही थी कि उम्मीदवार JDU के हम ही होंगे। सिर्फ संघर्ष भाजपा की उषा विद्यार्थी के साथ था टिकट को लेकर। लेकिन हुआ क्या, JDU ने वहां के मौजूदा विधायक जो आरजेडी के हैं बच्चा यादव, जयवर्धन यादव उर्फ बच्चा यादव, शेरे बिहार रामलखन सिंह यादव के पौत्र, उन्हें आरजेडी से JDU में शामिल करा लिया। अब वे टिकट के कंफर्म उम्मीदवार हैं, बन गए हैं कह सकते हैं। तो श्वेता विश्वास गायब हो गई। बरहरा में, बरहरा में कन्हैया सिंह शिक्षक हैं, बड़े कोचिंग संस्थान के मालिक हैं, पिछले कई वर्षों से कंफर्म चल रहे थे कि बरहरा लड़ेंगे ही लड़ेंगे। वैसे वहां लड़ने वाले राजपूतों की लंबी फेहरिस्त थी, लेकिन कहा जाता था कि आरसीपी सिंह के उम्मीदवार कन्हैया सिंह ही हैं। लेकिन वहां भी खेल हो गया। वहां अब तो एक तरीके से घोषित उम्मीदवार ही हैं रणविजय सिंह JDU के, आरजेडी के एमएलसी थे, छोड़कर JDU में शामिल हुए और कहा जा रहा है कि अब बरहरा वे ही लड़ेंगे। तो कन्हैया सिंह भी गोल। वजीरगंज, वजीरगंज में आरसीपी सिंह के सबसे खासम खास शिष्य माने जाने वाले चंदन कुमार सिंह भी इन दिनों निराश, परेशान, हताश चल रहे हैं, क्योंकि वजीरगंज का भी टिकट गड़बड़ होता दिखाई पड़ रहा है। आपने कल ही बरबीघा का खेल देखा। बरबीघा में आरसीपी सिंह का मतलब होता था अंजनी कुमार सिंह, जदयू के जिला अध्यक्ष भी थे, लेकिन वहां भी खेल बिगड़ गया। वहां खेल कैसे बिगड़ गया? क्योंकि जो वहां के मौजूदा विधायक हैं कांग्रेस के सुदर्शन कुमार राजो सिंह के पौत्र, उन्हें JDU में शामिल करा लिया गया है, कांग्रेस के विधायक हैं भी जीते हुए। तो अब जब वे कांग्रेस से JDU में आ गए हैं तो यह बात कंफर्म हो गई कि बरबीघा से चुनाव वही लड़ेंगे। बरबीघा को लेकर JDU का फैसला लोजपा को भी परेशान कर सकता है, बशर्ते लोजपा गठबंधन में बना रहे। और अब इस बात के संकेत मिलने लगे हैं कि भाजपा चाहती है कि लोजपा गठबंधन में ही रहे, इंटैक्ट रहे। अब देखिए केसरिया, केसरिया में महेश्वर सिंह पूर्व विधायक हैं, वे तो आरसीपी सिंह के दम पर ही फील्डिंग कर रहे थे। पिछले दिनों जब वर्चुअल मीटिंग हुई थी तो महेश्वर सिंह की, महेश्वर सिंह के लिए बैटिंग करी भी आरसीपी सिंह ने, लेकिन अब कहा जा रहा है कि शालिनी मिश्रा वहां टिकट की रेस में आगे चल रही हैं। कमला मिश्र मधुकर पूर्व सांसद की बिटिया वो आगे चल रही हैं और शायद नीतीश कुमार के स्तर तक बात हो चुकी है। ठीक इसी तरीके से जगदीशपुर में सुषुमलता, आरसीपी सिंह का कार्यक्रम पूरे बिहार में कहीं हो सुषुमलता दिख जाती थी, उन्हें भरोसा हो गया था कि टिकट मिलेगा, लेकिन अब वहां भगवान सिंह कुशवाहा का टिकट कंफर्म है, इसमें भी कोई शक नहीं है। बिहार सरकार के पूर्व मंत्री भगवान सिंह कुशवाहा रालोसपा छोड़कर आए थे। आ, पहले तो राजद में भी रहे, JDU में भी रहे, मंत्री भी रहे, लेकिन अंतिम बार वे रालोसपा छोड़कर JDU में आए और अब वे जगदीशपुर से लड़ने जा रहे हैं। तो ये जो सूरत है ये सवाल पैदा कर रही है कि आरसीपी सिंह अब जबकि बिल्कुल हाई टाइम है, सीन से क्यों गायब है। देखिए अभी क्या हो रहा है, ललन सिंह JDU की पूरी चुनावी रणनीति को तय कर रहे हैं और अब जो मुख्य भूमिका में है, मेन रोल में है, लीड रोल में है नीतीश कुमार के बाद, वे आपको दिखाई पड़ते हैं ललन सिंह, वे दिखाई पड़ते हैं अशोक चौधरी, वे दिखाई पड़ते हैं संजय झा, और सभी अपने अपने काम में लगे हैं। किसी के पास तोड़फोड़ का जिम्मा है, कौन किस पार्टी से आएगा, सीट शेयरिंग पर कैसे बातचीत होगी, वर्चुअल जो डिजिटल चुनाव की बात हो रही है वो कैसे लड़ा जाएगा, और बैक स्टेज पर सीन के पीछे, पर्दे के पीछे यदि JDU में किसी की भूमिका महत्वपूर्ण अभी देखी जा रही है तो वो है विजय कुमार चौधरी, बिहार विधानसभा के अध्यक्ष। देखिए विजय कुमार चौधरी बहुत ही गंभीर किस्म के व्यक्ति हैं, बहुत लाग लपेट वाली बात नहीं करते हैं, लोगों से मिल रहे हैं और बहुत भ्रम में भी नहीं रखते हैं। और ललन सिंह का तो बिल्कुल मिशन साफ रहता है, वे सिर्फ और सिर्फ जीतना जानते हैं। उन्हें पता है कि विरोधी को परास्त कैसे करना है। वे तो कहते भी हैं कि मैं होम्योपैथी डॉक्टर हूं, लेकिन आरसीपी सिंह जिन्हें नंबर दो माना जाता था, जिनके यहां सबसे बड़ा दरबार था, और बात कही जाती थी कि आरसीपी सिंह ने जो कह दिया वो बिहार सरकार का हुक्म है, वो नीतीश कुमार का आदेश है, लेकिन अब दर्शन ही नहीं हो रहा है। Delhi भी लोग बातचीत करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी वे सबको रोके हुए हैं। उनके जो बिल्कुल कोर सपोर्टर्स हैं वो कहते हैं कि नहीं कुछ नहीं है, सब कुछ ठीक है, सब कुछ ठीक हो जाएगा, मिशन की बात चल रही है, हाँ, सीट शेयरिंग पर बात चल रही है और एक एक सीट के बंटवारे की बात चल रही है कि किस सीट पर भाजपा लड़ेगी, किस सीट पर जदयू लड़ेगी, और इसी मिशन में लगे हैं आरसीपी सिंह। लेकिन आप देख रहे हैं कि नीतीश कुमार की इतनी बड़ी वर्चुअल रैली हुई, वहां दिखाई नहीं पड़े।
ऐसा नहीं है कि वे अब अस्वस्थ हैं। वैसे भी कोरोना में कितने दिन का क्वारंटाइन, कितने दिन का आइसोलेशन, और जब वे एम्स से छूटे थे तब वो तो निगेटिव हो ही गए थे। तो ये परेशानी उनके समर्थकों को हैरान करने वाली है, निराश करने वाली है कि हम तो उनके ही भरोसे थे और अब उनकी बात कोई सुन नहीं रहा है। कोरोना काल में कोई मिल नहीं रहा है। हाँ? मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तो मिलते नहीं है किसी से। जिनसे संवाद करना होता है वो दूरभाष पर ही संवाद होता है कि जब कह दिया जाता है कि हाँ वहाँ आपको अपना समय लिखाना होता है कि हम बात करना चाहते हैं, फिर यदि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की इच्छा होती है तो वो आपसे संवाद कर लेते हैं। तो आरसीपी सिंह को लेकर बेचैनी है उनके समर्थकों में, उनके साथियों में और JDU. यदि JDU का पूरा संगठन है, जैसा भी संगठन है, वो संगठन आरसीपी सिंह ने बनाया, चाहे जितना मजबूत हो चाहे जितना कमजोर हो। मार्च में क्या हुआ था पटना रैली के दौरान, यह आपने देखा था, इसे लेकर काफी विवाद भी हुआ, फिर कई तरीके की बातें चली, लेकिन उनके समर्थक यह चाह रहे हैं कि उनके नेता, उनके साहब जल्द प्रकट हों, और यदि जल्द प्रकट नहीं हुए तो टिकट बच जाएगा, उसके बाद प्रकट होने से क्या होगा। तो आगे क्या होता है यह भी आपको हम बताएंगे। आप देखते रहिए Live Cities को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर कर लीजिएगा, और यदि इस वीडियो को आप Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिएगा, Twitter पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।